राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है जवाबे। पुष्पा, सुषमा, सरिता तीनों स्टेशन से रिसोर्ट पहुंची तो व्यवस्था देख उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। पुष्पा बोली, महेंद्र भाई साहब ने तो बड़ा कमाल का अरेंजमेंट किया है, बेटी के विवाह के लिए इतना बड़ा रिसोर्ट बुक किया है, वो भी शहर से बाहर। हाँ दीदी, कमरे भी फाइव स्टार होटल के कमरों जैसे हैं, सभी में एसी लगे हैं। सुषमा बोली, सरिता कहाँ पीछे रहने वाली थी, आपको पता है वैसे तो फोन पर कोई भी चाय कॉफी खाने पीने का सामान मंगाने में पैसे देने पड़ते हैं, मगर भाई साहब ने सारी व्यवस्था फ्री में की है। बहुत मालदार हो गए हैं महेंद्र भाई साहब। हम बहनें लड्डू की डलिया लेकर आए हैं, देखना हम तीनों बहनों को हरी हरी गड्डियों से विदा करेंगे। तीनों बहनें ठहाका लगाकर हंस दी। अब चलो भी जल्दी तैयार हो जाओ, शाम को सगाई का फंक्शन है, एक भी चीज छूटनी नहीं चाहिए। हम भी तो देखे जरा अपने भाई साहब के जलवे। इन तीनों के बड़े भाई की लड़की शोभा का विवाह संपन्न होने जा रहा था, साथ में पढ़ने वाले एक डॉक्टर लड़के के साथ, जिसके लिए सारे रिश्तेदार और उनकी तीनों बहनें भाई इकट्ठा हुए थे। सारी सजावट असली फूलों की। खाने के भी तो देखो कितने स्टॉल लगे हैं, स्टेज की सजावट तो देखने लायक है। तीनों बहनें आपस में बातें कर रही थी, इतने में उन्हें अपना छोटा भाई कमलेश आता दिखा। अरे कमलेश, तूने बड़ी देरी कर दी, सुबह क्यों नहीं आया? दीदी टिकट नहीं मिली, जनरल में बैठकर आया हूँ। अच्छा अच्छा, जा कमरे में हाथ मुंह धो ले और तैयार हो जा, अभी तो फंक्शन शुरू होने में घंटा भर बाकी है। लगभग सारे रिश्तेदार मेहमान आ चुके थे। टीके की रस्म शुरू हुई। महेंद्र जी और अनीता जी फल मिठाई, मान्यवर सूट, सोने की चेन, ब्रासलेट और नेग का थाल लड़के के हाथों में देते हैं। सबकी निगाह उसमें रखे रुपए पर टिक गई। बातें बनना शुरू हो गई। फिर लड़की की रस्में शुरू हुई। लड़के के सास ससुर ने अपनी होने वाली बहू के लिए फल मिठाई मेवे, डिजाइनर लहंगा, सोने हीरे का सेट, फिरोजाबाद से मंगवाई कांच की चूड़ियों के साथ सोने की नक्काशी वाले चूड़ियों का सेट, लाल पीली फूलों और मोगरे से बना स्पेशल गजरा जो सासू माँ ने होने वाली बहू को खुद हाथों से पहनाया। ये देख सारे रिश्तेदारों में लड़के वालों की तरफ से दिए गए नेक व्यवहार की वाहवाही करने लगे। टीका गोदी सगाई निपटने के बाद सब लोगों ने मिलकर भोज का आनंद उठाया। स्टार्टर से लेकर मिठाई तक हर व्यंजन में पाँच छह तरह की वैरायटी थी। किसी को किसी प्रकार की कोई शिकायत नहीं थी।
कार्यक्रम समाप्त होने के बाद सभी अपने कमरे में आराम करने के लिए पहुंच गए। आज बहनों ने मिलकर सोचा, कल शादी हो जाएगी, फिर विदाई, उसके अगले दिन सभी भाई बहनों को निकलना ही होगा। क्यों ना बड़े भाई साहब भाभी को बुलाकर कुछ काम की बातें कर ले। ऐसा सोच ही रहे थे कि महेंद्र और अनीता जी उनके कमरे में गिफ्ट लेकर पहुंचे। आइए भाई साहब बैठिए, आप ही का इंतजार हो रहा था। छोटा भाई कमलेश बोला, अरे भाई साहब आपने तो क्या इंतजाम किया है, मजा ही आ गया। पुष्पा बोली, हाँ भाई साहब, इतनी सुंदर सजावट और इतना बेहतरीन खाना मैंने आज तक नहीं खाया। मैंने तो हर व्यंजन का दो दो बार लुत्फ उठाया, मजा आ गया। और देखो ये अंजीर और बादाम की बर्फी तो मैंने डिब्बे में ही पैक करके ले आई, मन भरकर खाऊंगी। सरिता बोली। सुषमा भी बोल पड़ी, हाँ भाई साहब मानना पड़ेगा, हर चीज एवन है, आपका खर्चा भी बहुत हो गया होगा। अपनी तीर कमान सी भौं उचकाती हुई बोली। तीनों बहनों और भाई की बातें सुन महेंद्र जी बोले, हाँ बेटी ब्याहने जा रहे हैं तो इंतजाम तो करने ही पड़ते हैं, तुम लोगों को कोई कमी नहीं लगी, यही बात सुनकर मुझे बहुत तसल्ली है। अच्छा चलो, रात बहुत हो रही है, हम दोनों थोड़ा आराम कर ले, कल शादी के दिन बहुत काम है। कहते हुए महेंद्र जी उठने लगे। अरे भाई साहब, काम तो होते रहेंगे, आप हम भाई बहनों से तो कितने सालों बाद मिल रहे हैं, आपको हमारी याद नहीं आती। पुष्पा झूठा गुस्साते हुए बोली, अच्छा अच्छा ठीक है, बताओ क्या बात करनी है। भाई साहब ये मिठाई के डिब्बे, साड़ी और कंबल सेट से हमारा क्या होगा? हम तीनों बहनों को तो बनारसी साड़ी चाहिए और डलिया के नेग में कैसे सोने की चैन और अंगूठिया। और भाई साहब मुझे व्यापार में बहुत घाटा लगा है, आप अगर तीस से चालीस लाख रुपए का चेक साइन कर देते तो मेरी बड़ी मदद हो जाती। अब आप बड़े भाई हैं, इतना तो हम भाई बहनों के लिए चुटकियों में कर देंगे। चारों की बात सुन महेंद्र जी बोले, अब समझा तुम भाई बहनों को अचानक मेरी याद कैसे आई। तुम चारों को शर्म नहीं आती? लड़की का विवाह कर रहा हूँ और तुम यहाँ हाथ फैलाकर हमसे पैसा सोना मांग रहे हो। अरे भाई साहब गुस्सा क्यों करते हैं, इतना कमा रहे हैं, कहाँ ले जाएंगे? जी खोलकर बेटी के विवाह में खर्च तो कर रहे हैं, उससे ज्यादा तो दबाकर रखा होगा आपने।
सरिता मुंह में मिठाई दबाते हुए बोली, चुप करो, छोटी हो लिहाज में रहा करो, ये किस तरह की बातें तुम हमसे कर रही हो? तब कमलेश बोला, भाई साहब क्यों डांट रहे हो इसे, सही तो कह रही है बेचारी, आखिर कमी क्या है आपको? भगवान इतना भर भर के दिया है, थोड़ा बहुत दोनों हाथों से लुटा दोगे तो कोई खजाना खाली नहीं हो जाएगा आपका। देखो तुम लोग यहाँ आए हो इसीलिए चुप हूँ, खाओ पियो और अपने रास्ते निकलो, मेरे पास तुम लोगों के लिए कुछ नहीं है। भाई साहब आप तो बड़े निर्दयी निकले, अपने छोटे भाई बहनों के लिए इतना सा नहीं कर सकते। हम आपकी सगी बहनें हैं, भाई का बिजनेस डूब गया, थोड़ी मदद कर देंगे तो क्या चला जाएगा। सुषमा चिल्लाते हुए बोली। महेंद्र जी को समझ में ही नहीं आ रहा था कि उन्होंने अपने भाई बहनों को शादी में बुलाकर गलत किया या ये लोग अब उन पर दोषारोपण कर गलत कर रहे हैं। वे कुछ बोलते इससे पहले ही दरवाजे पर खड़ी शोभा ताली बजाते हुए कमरे में प्रवेश करती बोली, वाह, आज आपको आपके बड़े भाई साहब इतने पैसे वाले नजर आ रहे हैं कि चाचा जी आप हाथ फैलाकर उनसे पैसे मांग रहे हैं और आप तीनों बहनें अपनी फरमाइश कर रही हैं। समय का पहिया भी ना कैसे घूम जाता है पता ही नहीं चलता, कहते हुए पास वाले सोफे पर बैठ गई। शोभा बेटा, तुम यहाँ बड़ों के बीच में क्या कर रही हो? तुम्हें तो अपनी शादी की तैयारी करनी चाहिए और जाओ जाकर आराम करो, नींद पूरी नहीं होगी तो कल के फंक्शन कैसे होंगे? पुष्पा बुआ के बात को घुमाते हुए बोली, क्यों बुआ जी, आपको डर लग रहा है क्या? कहीं आप बड़ों के बीच में मैंने आप लोगों की पोल पट्टी खोल दी तो? अरे शोभा बेटा, ये किस तरह से तुम हम लोगों से बातें कर रही हो? भूल गई हो हम तुम्हारे अपने चाचा और ये तुम्हारी तीन बुआएं हैं, तुम हमारी अपनी भतीजी हो। कमलेश जी बोले, अच्छा हुआ आपने याद दिलाया, मगर चार साल से ये अपने बुआ और चाचा कहाँ थे? जब हमारे पास पैसा नहीं था तब तो आप कहीं नजर नहीं आए। मैंने तो सिर्फ सुना था बुरे समय में अपने भी नहीं रहते, मगर आप लोगों ने तो साबित कर दिखाया। आज पापा को निर्दयी कह रहे हैं, अपने बारे में भूल गए। असल में महेंद्र जी एक गल्ला व्यापारी है, साथ में शहर में उनकी दो लॉज भी चलती है। रुपए पैसों की घर में कोई कमी नहीं थी। उन्होंने तीनों बहनों की शादी संपन्न परिवार में की। छोटे भाई कमलेश ने जब हिस्सा मांगा तो खुशी खुशी दो लॉज उसके हिस्से में दे दी। सभी कुछ ठीक ही चल रहा था, मगर महेंद्र जी को व्यापार में घाटा लग गया, जो कि इतना था कि उनका घर तक नीलाम हो गया। उस वक्त उनके दोनों बच्चे शोभा और शेखर पढ़ाई कर रहे थे। अब जैसे तैसे अपने आप को संभाल ही रहे थे। एक दिन शोभा बोली, पापा मेरे एम बी बी एस का एक साल बचा है और शेखर का एम बी ए में एडमिशन होना है। अगर चाचा जी मुझे फी का पैसा दे दे तो मैं आगे की पढ़ाई आसानी से कर सकूंगी और हमारा वित्तीय संकट भी कट जाएगा। पोती शोभा की बात सुन माँ सरला देवी बोली, हाँ बेटा, ये सही कहती है, कमलेश हमारी मदद जरूर करेगा। माँ आप कहती हैं तो मैं अपने बच्चों के लिए ये भी करके देख लेता हूँ। तब तीनों बड़ी आस लेकर कमलेश के पास पहुँचे। उनकी बात सुन कमलेश ने टक्का सा जवाब दे दिया, अरे शोभा बेटा, तुम्हें पढ़ लिख कर करना क्या है, शादी कर लो। लड़के वाले तुम्हें पढ़ाना चाहेंगे तो पढ़ा देंगे, वरना चूल्हा चौका ही तो तुम लड़कियों की किस्मत में है और तुम्हारी शादी में तो तीस चालीस हजार का खर्चा तो मैं कर ही दूंगा, तुम बिल्कुल चिंता मत करना। तब सरला जी बोली, हाँ बेटा महेंद्र, कमलेश सही कहता है, तुम काहे पढ़ाई लिखाई के पीछे पड़े हो। और सुनो बेटा, आज से मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी। अब तुम मेरे दवा दारू का खर्चा उठाने लायक कहाँ बचे हो। कहते हुए मुंह फेर लेती है। अपनी माँ की कठोरता और भाई की बेशर्मी से कही बातें सुन महेंद्र जी और शोभा उल्टे पांव लौट गए। ऐसे ही जब बहनों को पता चला कि भाई साहब के पास अब पैसे देने के लिए कुछ बचा ही नहीं, तो वे जो बहनें मांग मांग कर अपना घर भरती थी, उनकी मुंह से निकली हर फरमाइश महेंद्र जी अपने सर आंखों पर रखते थे। आज वही बहनें उनके घर जाना अपनी शान के खिलाफ समझने लगी। साथ में ये सोचने लगी कि कहीं भाई ने पैसा मांग लिया तो क्या होगा। तीज त्योहार यहाँ तक कि राखी पर भी महेंद्र जी के पास नहीं जाती। उनकी कलाई कितने सालों से सुनी रही। हाँ, अगर अपने छोटे भाई कमलेश के घर उनका आना जाना लगातार बना रहा, क्योंकि अब वो भाई उनकी फरमाइश पूरी करता था। अपने भाई बहनों और माँ का बदला हुआ रूप देखकर महेंद्र जी अक्सर कहा करते थे, सुख में सब है साथी, दुख में ना कोई। मगर कहते हैं ना, जब सुख नहीं टिकते तो दुख कैसे टिकेंगे। महेंद्र जी ने अपने दोस्त की मदद और अपनी पत्नी अनीता के गहने बेचकर अपना व्यापार दोबारा खड़ा किया। बच्चों को एजुकेशन लोन दिलवाया, जिससे शोभा शिखर ने खुद चुकाने का जिम्मा उठाया। इन चार सालों के अंदर शोभा डॉक्टर बन अपनी प्रैक्टिस शुरू कर चुकी थी और शिखर एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहा था। साथ में महेंद्र जी का व्यापार पहले से बेहतर हो गया था। अरे शोभा बिटिया, चाहे कुछ भी हो जाए, अपने तो अपने ही रहते हैं, हम तुम्हारे सगे हैं। आज हमें जरूरत है तो भाई साहब से ही बोलेंगे ना, किसी बाहर वाले के पास थोड़ी ना जाएंगे। पुष्पा सुषमा बुआ एक साथ बोली, बस करिए बुआ, हम आपके कोई अपने वपने नहीं हैं। अगर होते तो आप इन चार सालों में एक बार भी हमारे घर क्यों नहीं आई। आज जब आपको पता चला कि आपके भाई साहब दोबारा लखपति बन गए तो आप सब दौड़े दौड़े अपनी फरमाइश लेकर यहाँ चले आए। पापा ने जो गलती पहले की थी अब मैं उन्हें नहीं करने दूंगी। अब आप अपनी परेशानियां खुद उठाइए, हम आपकी कोई मदद नहीं कर पाएंगे। और हाँ, आपका बड़ा एहसान जो आप बुआ और चाचा की हैसियत से मेरी शादी में शामिल हुए, मगर अब आप जैसे आए वैसे ही चुपचाप निकल जाइए। मेरी मम्मी पापा को परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जो बुरे वक्त में काम नहीं आ सकते उन्हें अपने कहलाने का कोई शौक नहीं होना चाहिए। अपनी भतीजी की दो टुक बातें सुन सबके चेहरे सफेद पड़ गए। बात कड़वी थी मगर सोलह आने सच थी। उन्होंने अपने भाई साहब के परिवार के साथ जैसा व्यवहार किया था उसका परिणाम तो उन्हें भुगतना ही था। अगले दिन फेरों के बाद दुल्हा दुल्हन की पैर पखाई की रस्म के बाद तीनों बुआएं और चाचा शोभा को आशीर्वाद देकर अपने घर लौट गए, क्योंकि जैसी करनी वैसी भरनी कहावत उन लोगों पर चरितार्थ हो रही थी। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो। बहुत बहुत धन्यवाद।